Hello everyone, this is Abhishek. आज मैं आपको एक ऐसे आर्टिस्ट के बारे में बताऊंगा जो कि बहुत ही फेमस हैं और उन्होंने एक मेथड भी निकाला है जो कि उनके नाम पे ही है, Andrew Loomis method, जिसमें हम कई तरह के हेड हम डिज़ाइन कर सकते हैं, हम ड्रॉ कर सकते हैं। और इसके लिए मैंने एक टेक्निक निकाला जिससे कि आप बहुत ही ईजिली आप ड्रॉ कर सकते हो। जैसे कि ये बॉल देख रहे हो आप, जिसको मैंने स्ट्रक्चर बनाया है ऐसे, तो ये जो स्ट्रक्चर है उनका ही एक ट्रेडमार्क स्ट्रक्चर है। तो एक बॉल पे ये शेप पे मैंने ये दिया हुआ है। जैसे अभी आप देख रहे हो कि जो मैंने कुछ लाइंस बनाए हैं, कुछ आप कुछ वर्टिकल्स हॉरिजॉन्टल लाइंस दिख रहे हैं, वो क्यों हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा अभी। और ये कैसे बनते हैं ये भी सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। जैसे कि एक मेरा एक और चैनल है abhishek art life, तो उसमें मैंने ये टेक्निक बताया हुआ है कि किस तरीके से बॉल को हम डिज़ाइन करेंगे। तो यहाँ पे अभी आप देख रहे हो कि अगर मुझे साइड फेस बनाना है तो इस तरीके से मैं कुछ ड्रॉ करूँगा, और फ्रंट फेस अगर बनाना है तो देख रहे हो जैसे कि ये कुछ लाइंस है, ये सेम लाइंस में ड्रॉ करके कोई भी एक फेस ईजिली ड्रॉ कर सकता हूँ। देख रहे हो जैसे कि सेम साइज़ का, जैसे दो अगर आपको पार्ट दिख रहे हैं तो तीसरा पार्ट मैं खुद से इसको ड्रॉ करूँगा और ड्रॉ करके फिर वैसा ही शेप आप ला सकते हो। जैसे कोई भी एंगल में आप करोगे, 3/4 है या फिर ऊपर का नीचे का, किसी भी फेस का अगर आपको ड्रॉ करना है तो अगर आप अंदाज पे बनाने जाएंगे तो हो सकता है कि इनकरेक्ट हो, लेकिन ये जो मेथड के थ्रू अगर जाते हो बनाने के लिए तो कोई भी एक फेस आप इजीली ड्रॉ कर सकते हो आप। तो जैसे भी आप देख रहे हो कि जितने भी लाइंस मैंने आपको बताया तो उसको सेम मैं अभी पेपर पे उतारूंगा मैं, और पेपर पे बना के फिर कोई भी फेस को आप एक एग्जैक्ट शेप में ला सकते हैं। जैसे सबसे पहले मैं एक सर्कल बनाऊंगा। सर्कल जितने भी आपको शेप बनाने हैं, जो भी एंगल में बनाना है, तो सबसे पहले आपको एक सर्कल लेना पड़ेगा। जैसे मैं आपको कुछ चार साइड बाय साइड में आपको बताऊंगा, जैसे कि एक एक्सट्रीम साइड में और एक एक्सट्रीम फ्रंट में, और जो दो है सेंटर में उनको मैं इन बिटवीन रखूँगा। तो आप इजीली आप समझ सकते हो कि किस तरीके से हम लोग फेस को ड्रॉ करते हैं इस जो मैंने बॉल बनाया हुआ है यहाँ पे। और ये बॉल जो है होना ही चाहिए आपके पास, जो मैंने आपको बताया। अगर आप रेगुलर face ड्रॉ करते हो तो इसके लिए ये होना चाहिए। तो अभी आप देख रहे हो कि ये जो मैंने साइड फेस अगर बना रहा हूँ मैं, तो सबसे पहले जो सेंटर में ये सर्कल के अंदर एक और सर्कल है, और वो क्यों होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो एक जो सर्कल बना है, सर्कल के अंदर ये है, ये पोर्शन डिक्लेयर करता है आपको कि जैसे एक फोरहेड है और उसके सेंटर में आईब्रो है और नीचे वाला जो है वो नोज़ लाइन है। वो कैसे होगा वो सारी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। और जितने भी सर्कल आप देख रहे हो सब में ये सेम टेक्निक यूज़ होने वाला है।
तो ये सबसे पहले तो उसमें प्लस बनाएंगे, प्लस मीन्स कि उसका सेंटर लाइन लेंगे। तो यहाँ पे हमें एक सेंटर लाइन मिल गया और सेम जो है उसको फॉलो करेंगे वो लाइन को आपको एज के तक, जहाँ पे हमें नोज़, आइज़ वगैरह बनाना है। तो सेम जैसे आप देख रहे हो जो हमारा छोटा सर्कल है उसका ही हम लोगों ने वहाँ पे लाइन जो है वो कैरी फॉरवर्ड किया और सबका जो साइज़ है सेम होना चाहिए। जैसे अभी आप देख रहे हो कि हर एक एंगल जो है, हर एक लाइन जो है ब्लॉक है, दो का जो हमें हमारे पास है तो थर्ड जो है वो हम सेम साइज़ का हम उसको नीचे लेकेंगे। और ये जो लाइन है वो आपका जॉ लाइन है। जैसे पहले मैंने आपको बताया कि सबसे ऊपर वाला फोरहेड है, उसके बाद आईब्रो, उसके बाद नोज़ और फिर चिन लाइन जो है हम लोगों ने यहाँ पे एक्स्ट्रा बनाया। यहाँ पे जैसे देखो ये आईब्रो लाइन, नोज़ लाइन, और नोज़ लाइन और आईब्रो लाइन के बीच में ही हम कान बनाते हैं जो हमारा ईयर है। तो ये हम लोगों ने बनाया। और ये जो सेम चीज़ हम है वो सारे जितने भी हम एंगल बनाने वाले हैं सेम चीज़ वही हम प्ले करेंगे यहाँ पे एवरी एंगल के लिए। तो सबसे पहले जो साइड एंगल बना रहे हैं तो उसके एज से हम एक सीधा एक निकालेंगे लाइन और एक जो लाइन है वो उसको कनेक्ट करेंगे जहाँ से चिन लाइन तक, और वो चिन लाइन में ऐसे कनेक्ट किया कि कोई भी फेस बनाने के पहले उसका स्केलेटन बनाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि जब तक हमें पता नहीं चलेगा उसका एक्चुअल शेप कैसा है फिर हम उसको हम बना नहीं सकते। तो यहाँ पे भी अगर आप बिगनर हो तो ये मेथड आपके लिए बहुत ही ईजिली है और आखिर बहुत सारे रिसर्च के बाद ही एंड्रू लुइस ने ये मेथड निकाला था। तो अभी देख रहे हो कि एक हमें एक कंप्लीट एक शेप मिल चुका है साइड फेस का। अब इसके अंदर आप जो भी भरना चाहें, जैसे आइज़ है, नोज़ है, लिप्स है, वो सारी चीज़ें हम भर सकते हैं। लेकिन हमारे पास एक फाउंडेशन है। फाउंडेशन मीन्स कि एक शेप हमारे पास है जिस पे हम डेवलप कर सकते हैं आगे फेस को, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जैसे अब इसके अंदर आप चाहें तो फिर आप जो भी फेस ड्रॉ करना चाहें, जैसे अभी आप देख रहे हो कि यहाँ से आईब्रो लाइन से और नोज़ लाइन तक मैं यहाँ पे नोज़ ड्रॉ किया। और जैसे आपको मैंने पहले भी बताया हुआ है कि आईब्रो लाइन और नोज़ लाइन के बीच में ही आई लाइन आता है, लिप्स लाइन भी यहाँ पे आता है। तो वहाँ से हम लिप, चिन, ये सारी चीज़ें हम ड्रॉ कर लेंगे। तो ये जो मेथड है आपको एक ऐसा ग्राफिकल मेथड है जिसे आप कोई भी फेस बना सकते हो, या अगर आप किसी का लाइव स्केच भी बना रहे हो या फिर मेमोरी ड्राइंग कर रहे हो तो ये जो मेथड है आप इजीली ड्रॉ कर सकते हैं। इसमें बेनिफिट ये है कि आपका जो स्ट्रक्चर होगा बिल्कुल ही एक कंप्लीट करेक्ट होगा। करेक्ट मीन्स कि उसको जितने भी शेप जहाँ पे होनी चाहिए नेचुरल वे जो होता है वो है, क्योंकि ये बिना अंदाज पे हम लोगों ने बनाया इसको ग्राफ के थ्रू। तो यहाँ पे जैसे मैंने आपको दिखाया कि यहाँ पे हेयर, फोरहेड, नोज़, लिप्स, ये सारी चीज़ें मैंने आपको ड्रॉ करके बता दिया। तो अभी जो है मैं अभी फ्रंट ड्रॉ करने वाला हूँ। तो फ्रंट ड्रॉ करने के लिए जैसे मैंने आपको दिखाया अभी कि एकदम सेंटर लाइन होना चाहिए, जैसे वो जो लाइन है एकदम साइड में चली गई थी साइड फेस के लिए, वैसे ही यहाँ पे सेंटर में आ जाएगी। तो यहाँ पे हम लोगों ने प्लस का बनाया, जैसे अभी आप देख रहे हो। तो ये आईब्रो लाइन है सेंटर वाला, और ये जो ईयर का देख रहे हो आप साइड में बॉक्स, तो कंप्लीट विजिबल राउंड शेप में नहीं होगा, तो कुछ साइड में कुछ ऐसा दिखेगा। और इसको मैंने कैसे बनाया, किसका रेफरेंस लिया, तो ये जो बॉल देख रहे हो आप, बॉल पे जो मैंने यहाँ पे मार्किंग की हुई है, तो वही मार्किंग जो है बहुत ही हेल्प करता है हमारा कोई भी फेस किसी भी एंगल में बनाने के लिए। तो ये जो बॉल मैंने आपको बताया, जैसे मैंने आपको बताया कि एक और मेरा चैनल है abhishek art life, तो वहाँ पे आप जाके जो जैसे मैंने हमेशा ही आपको बताता हूँ कि जो भी कुछ टेक्निकल वीडियोज़ हैं तो वो सारी चीज़ें मैं वहाँ पे रखता हूँ, तो आप उसको भी सब्सक्राइब कर लें और जितने भी वीडियोज़ होंगे आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेंगी। तो यहाँ पे अभी आप देख रहे हो कि आईब्रो, फोरहेड, नोज़ और चिन के लिए वही सेम जो मेथड है, जो जितना डिस्टेंस है एक दूसरे के बीच में उसका ही, जैसे कि फोरहेड और आईब्रो के बीच में है, आईब्रो और नोज़ के बीच में सेम डिस्टेंस हम चिन के लिए लेंगे यहाँ पे, और वो सबके लिए एप्लीकेबल है। तो ये जो अभी आप देख रहे हो ईयर, तो ईयर के लिए जैसे मैंने आपको बताया था कि आईब्रो और नोज़ लाइन के बीच में ईयर आता है, तो वहाँ से हम इसका फेस का जो चिक लाइन है वो हम वहाँ से निकालेंगे। तो यहाँ से ईयर के पास से दोनों साइड से फिर हम नीचे की तरफ लेंगे, और एक जैसे मैंने आपको बताया कि एक नेचुरल वे है एक हमें फेस ड्रॉ करने के लिए, और ये बिगनर्स के लिए तो बहुत ही फ़ायदेमंद वाला है ये चीज़, क्योंकि अगर ये एक बार चीज़ आपको आ गई तो नेक्स्ट टाइम शायद आपको ग्राफ भी बनाने की ज़रूरत ना पड़े, आप डायरेक्ट बना सकते हो और एक 3D आप जो डेप्थ देखते हो वो सारी चीज़ें आप ला सकते हो यहाँ पे इस टेक्निक की हेल्प से। और कुछ जो हेल्प, जैसे मैंने आपको 3D बताया था आपको कि 3D किस तरह से अचीव कर सकते हो, 3D में कैसा आप फेस दिखता है, उसकी जो डेप्थ है, उसका जो इम्बोज है, जहाँ कहाँ पे उठा हुआ है, वो सारी चीज़ें मैं आपको ड्रॉ करके भी बताऊँगा आने वाले एपिसोड्स में। तो जैसे अभी आप देख रहे हो कि एक मैंने एक सिंपल सा एक मार्क कर रहा हूँ मैं, और मैं ज़्यादा डिटेल नहीं कर रहा हूँ। ये जो ट्यूटोरियल है वो सिर्फ आपको शेप बनाने के लिए कि एक्चुअल में जो फेशियल जो आप देखते हो कि उसमें जो हेड है, हेड कैसा होता है, उसका शेप कैसा होता है, अगर हर एक एंगल में किस तरीके से उसको हम दिखा सकते हैं, जैसे कि 3D में कैसे चीज़ें देखती हैं, रियल लाइफ में आप कैसे देखते हैं, वो सारी चीज़ें हम ऐसे बना सकते हैं यहाँ पे।
तो अभी जो एंगल हम थोड़ा चेंज करेंगे, जो अभी आप एक बिल्कुल ही साइड फेस से थोड़ा सा हम और क्वार्टर साइड कह सकते हो आप। तो यहाँ पे हमें जितना विजिबल हो रहा है, अभी देख रहे हो कि ईयर का जो लाइन है वो यहाँ पे फिर से हम प्लस लेंगे। और हर एक में आप देखोगे क्योंकि राउंड शेप है तो उसका जो शेप है, लाइन है, वो थोड़ा कर्वी होता है कि जैसे जैसे एंगल हम चेंज करते हैं तो आपको चेंज भी करना होता है, जैसे कि अभी आप देख रहे हो। और हर एक मेथड जो है मैंने सबके लिए सेम रखा है, जैसे कि एक मेज़र करके एक एक्स्ट्रा लाइन लेना, और ईयर के लिए आप कहाँ पे प्लेस कर रहे हैं वही सेम जो सर्कल है वो छोटा सर्कल वहाँ पे ही मैं ले रहा हूँ। तो आप देख रहे हो कि फेस का जो साइड फेस से थोड़ा सा कम है, तो यहाँ पे मैं आपको साइड वाला बताऊंगा। जैसे यहाँ पे देख रहे हो अभी ये मैंने नीचे की तरफ लिया चिन लाइन तक, और यहाँ से फिर एक एक्स्ट्रा लाइन आएगा नीचे की तरफ, और ये जो लाइन है वो डिसाइड करेगा कि अभी वहाँ से कर्व देके हमें ईयर तक मिलाना है। तो यहाँ पे हमारा ईयर, आईब्रो और नोज़ लाइन के बीच में, और फिर यहाँ से हम एक कर्व लेके फिर यहाँ पे मिला देंगे इसको फोरहेड चिन लाइन से। तो ये हमारा एक और जो फेस है वो कंप्लीट हो चुका है। और इसका जो डेवलपमेंट है या फिर आप जो भी आप शेप देना चाहते हैं, जैसा देना चाहते हैं, मेल का फीमेल का आप दे सकते हैं। अगर आप सुपर हीरो का बना रहे हैं तो और आपको चिन थोड़ी लंबा लेना पड़ेगा। तो इस तरह की कुछ चीज़ें हैं जो हम करते हैं। तो यहाँ पे अभी आई लाइन भी मिल गया आपको, नोज़ लाइन भी मिल गया, लिप लाइन भी मिल गया। तो यहाँ पे हम ड्रॉ कर सकते हैं ये हमारा फोरहेड। तो ये एक बेस आपको मिल जाता है। एक जैसे मैंने आपको पहले भी बोला था कि एक फाउंडेशन है, अगर आपका फाउंडेशन अच्छा है तो कोई भी आप नोज़ आइज़ कितना भी अगर आप अच्छा बनाओ, लेकिन शेप में नहीं है या प्रॉपर शेप में नहीं है तो चीज़ें थोड़ा अनयूजुअल लग सकती है। लेकिन यहाँ पे जो मैंने आपको शेप बताया वो बिल्कुल ही नेचुरल है और आप कोई भी फेस उस पर डेवलप कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे अभी आप देख रहे हो तो ये भी हमारा एक जो है वो कंप्लीट हो गया। और यहाँ पे ये बॉल कितना यूज़फुल है आप समझ सकते हो कि हर एक एंगल में आप जो भी आप फेस बनाओगे जिस एंगल में होगा तो आपको डायरेक्ट, अगर आपके पास रेफरेंस भी नहीं है तो आप डायरेक्ट आप ड्रॉ कर सकते हो, क्योंकि अगर आपके पास शेप आ गया तो शेप आने के बाद आपके पास जैसे कि आपने इंडिविजुअल आई, नोज़, ईयर्स ये बनाए हैं तो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है ये टेक्निक, क्योंकि बहुत लोगों को अभी कितनी भी चीज़ें अच्छी बना ले लेकिन वो अंदाज़ पे वर्क नहीं कर सकते हैं। सबकी मेमोरी ड्राइंग है उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है, सबका ऑब्जर्वेशन है स्ट्रॉन्ग नहीं है। तो ये यहाँ पे इन सब चीज़ों के लिए ये जो बॉल का जो मैंने आपको शेप बनाया है, जो मैंने चीज़ें, तो वो आप बना के अपने पास रख सकते हैं। जब भी कोई आप फेस बनाए तो ये जो टेक्निक है इसका ही यूज़ करें। तो मुझे तो ये बेस्ट लगता है, क्योंकि मैं ऐसे ही जो भी डेवलप करता हूँ अपने स्केचेस तो इसी ग्राफ के थ्रू बनाता हूँ मैं, फ्रंट हो या साइड हो। तो एक साइड का भी मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ मैं, लेकिन ये जो मेथड है इस मेथड से आप बिल्कुल ही एग्जैक्ट, क्योंकि आपको शेप पता चल रहा है, क्योंकि आप प्रैक्टिकली आप देख रहे हो कि कैसे इसका शेप है। तो अगर आप कोई भी चीज़ को प्रैक्टिकली आप देख के करते हो तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, क्योंकि आप चीज़ें महसूस करके बना रहे हो, सामने चीज़ें देख के बना रहे हो, और कुछ कुछ चीज़ें हम अंदाज़ पे बनाते हैं तो हमें प्रैक्टिकली उसका नॉलेज नहीं होता कि एक्चुअल में कैसा दिखता है। लेकिन हमें एटलीस्ट बॉल के थ्रू हमें ये चीज़ें पता चल रही है कि हमारा जो शेप है वो किस तरीके से दिखने वाला है, किस तरीके से आने वाला है, ये सारी चीज़ें हम देख सकते हैं यहाँ पे। तो ये 3/4 जो शेप है फेस का, तो यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। ये जो सेम जो मैंने आपको साइड में हॉरिजॉन्टल बताया, तो वर्टिकल में भी आप सेम कर सकते हो, जैसे कि फ्रंट और एक सबसे ऊपर की तरफ और एक नीचे की तरफ। तो इसमें जैसे ही आप बॉल जो है, बॉल को भी शेप वैसा ही करेंगे जैसा कि आप बनाना चाहते हैं, तो ईजिली आप बना सकते हो। क्योंकि आपका अगर लाइंस अगर आपने बना लिया, वहाँ पे आपने वहाँ पर शेप बना लिया है, तो उसके बाद आप डेवलप कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे बिल्कुल ही बना रहा हूँ और ये बहुत ही बेसिक है जो मैं बना रहा हूँ, इसके ऊपर आप डिटेल भी कर सकते हैं, आप कोई भी फेस को डेवलप कर सकते हैं यहाँ पे। तो होपफुली ये चीज़ें आप लोग को पसंद आई होंगी। जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, बहुत सारे लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट किया था इस मेथड के लिए, तो होपफुली उनका जो है एक रिक्वेस्ट है वो फुलफिल हो गया। तो अभी तक के लिए इतना ही है, मिलते हैं अगले एपिसोड में। Thank you.